मेरा 9 साल का भाई था akhilesh kumar, 16/5/22 को ईंट से मुंह में लकड़ी ठूट ठूट कर निर्मम तरीके से उनका हत्या कर दिया। और केस दर्ज होने के बाद आज 4 महीना बीतने चला गया, कोई भी व्यक्ति अपराधी को गिरफ्तार नहीं कर पाया पुलिस।
कौन?
जब केस उस किए हैं कोई सुनवाई नहीं कर रहा है, नहीं कोई सर मेरी मदद कर रहा है। सर bhagalpur जिले से चल के Patna आया है ताकि हमको विश्वास है कि Patna में मदद मिलेगा। अगर Patna से सर मदद नहीं मिलेगा तब कहाँ से मिलेगा सर?
नमस्कार, मैं हूं युवराज और आप देख रहे हैं IR24 news. अभी मैं bihar की राजधानी Patna में मौजूद हूं। ये मैं अभी अंबेडकर भवन में मौजूद हूं, आप वहां देख सकते हैं। ये अंबेडकर भवन का कैंपस है और यहाँ पर संविधान निर्माता डॉक्टर BR Ambedkar ji का स्टैचू लगा हुआ है, प्रतिमा एक लगा हुआ है। वही डॉक्टर BR Ambedkar जो दलितों के लिए, गरीबों के लिए, शोषितों के लिए, वंचितों के लिए पूरा जिंदगी लड़े और लड़ते लड़ते मर गए। लेकिन यहाँ पर एक ऐसा मामला हमारे सामने आ रहा है जिसको सुन करके आपकी दिल दहल जाएगी। मैं डायरेक्ट इन्हीं से मिलवाऊंगा, ये व्यक्ति हैं जो बाकी की बातें मैं इन्हीं से पूछना चाहूँगा। अपना परिचय दे दीजिए सर।
नमस्ते, मेरा नाम संतोष कुमार, घर भवानीपुर, थाना जगदीशपुर, जिला bhagalpur.
जी, कहाँ से आप लोग आए हैं? जी, क्या मामला हुआ आपके साथ?
मामला मेरा 9 साल का भाई था akhilesh kumar, 16/5/22 को ईंट से मुंह में लकड़ी ठूट ठूट कर निर्मम तरीके से उनका हत्या कर दिया।
जी,
और केस दर्ज होने के बाद आज 4 महीना बीतने चला गया, कोई भी व्यक्ति अपराधी को गिरफ्तार नहीं कर पाया पुलिस।
कौन कौन हत्या किया है?
हत्या सर नामजद व्यक्ति बिहारी यादव, जयराम मंडल।
बिहारी यादव, वहीं के आप ही के गांव के रहने वाले हैं।
जी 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 जी।
वो व्यक्ति कौन है, मतलब क्या है?
बाहुबली है, बल्लू माफिया है, दबंग है। वो अपने से भी मर्डर किया था, वो अपने से मर्डर किया था।
जी, आगे क्या हुआ?
आगे सर यही कि मेरा भाई को मार के जो है हत्या कर दिया, मौत हो गया उनका।
हत्या कर दिया। जी
जब केस उस किए हैं कोई सुनवाई नहीं कर रहा है, नहीं कोई सर मेरी मदद कर रहा है।
जी। अभी आप अंबेडकर भवन में मौजूद हुए हैं Patna में, और यहाँ आदमकद बाबा साहब की प्रतिमा है और अंदर कुछ कार्यक्रम हो रहा है भीम आर्मी का।
जी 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 जी।
तो यहाँ पर किस किस से आप मिले?
मिले जो कार्यकर्ता है जो अंबेडकर बाबा, तो उन्हों से मिले, आश्वासन दिया कि नहीं काम होगा, धीरज रखे।
जी जी जी।
और उन्होंने जो है मेरे आवेदन का छायाप्रति मांगा।
क्या लगता है आपकी मदद करेंगे ये लोग?
जी सर, इस वजह से सर bhagalpur जिले से चल के Patna आए ताकि हमको विश्वास है कि Patna में मदद मिलेगा। अगर Patna से सर मदद नहीं मिलेगा तब कहाँ से मिलेगा सर? तो इसी पर जी जी।
अभी आप Patna में आए हुए हैं, चूँकि राज्य का राजधानी है bihar का, यहाँ पर तमाम लोगों से आप मिले भी होंगे। किस किस लोग से आप मिले अभी तक?
अभी तक मैंने डीजीपी को आवेदन दिए है और जो डॉक्टर भीम अम्बेडकर है उनके कार्यकर्ता जो भी है सभी, हाँ सभी से मिले हैं, सभी से बातचीत हुआ, हमसे बोला आश्वासन दिया कि काम होगा और हमको आवेदन दीजिए, मैं बोलता हूँ प्रभारी को।
जी, भीम आर्मी के सदस्य। जी
जो है इस तरह बोला। और अभी मैं तेजस्वी सर से मुलाकात करेंगे और उनसे गुहार, इंसाफ की गुहार लगाएंगे ताकि मेरे 9 साल भाई akhilesh kumar को इंसाफ मिल सके।
क्या लगता है कि आपको सिस्टम आपके साथ है या आपको न्याय मिलेगी?
देखिए, सिस्टम तो कहने की बात नहीं है, जो है सिस्टम अपनी जगह पे है, बस मुझे जो किया है, जो साक्षात दोषी है, उससे हमको लेना देना है। सिस्टम क्या कर रहा है उससे हमको मतलब नहीं है, बस।
उससे कोई मतलब आपको यानी न्याय चाहिए। आपको क्या लगता है कि न्याय की उम्मीद है इस सरकार से, इस आरजेडी सरकार जो कि दलितों के प्रति बड़े बड़े वादे करती है?
जी देखिए, अभी तो गठबंधन की सरकार बन गई है और सर देखिए इसमें दोनों है, नीतीश सर भी है, तेजस्वी सर भी है, दोनों सब मिली भगत है।
जी
और सर देखिए, ये सर जब तक मुझे विश्वास नहीं हुआ तो इनसे गुहार क्यों लगाएंगे? हमें विश्वास पे ही हूँ उन पे गुहार लगा रहे हैं ना, कि ताकि हमको तेजस्वी भैया या नीतीश सर जी दोनों हमको मदद कर सके।
यहाँ से जाने के बाद आगे की कार्रवाई आपकी क्या रहेगी?
मेरे यहाँ से जाने के बाद देखिए, जो प्रशासन ही बता सकता है और जो प्रतिनिधि है जिससे मिलेंगे वो ही बता सकता है कि क्या।
जी, आपके साथ इस तरह की घटनाएं हुई, चूँकि ये कोई मामूली सी घटना नहीं है, एक छोटे से बच्चे को निर्मम तरीके से हत्या कर देना, तो क्या लगता है कि आपके परिवार पर भी
जी, जान का खतरा बना हुआ है सर।
जान का खतरा बना?
जी, मैंने न्यायालय में इसके लिए आवेदन भी दिया गया है जिसमें हमको सुरक्षा दिया गया है, लिखित रूप से नोटिस सुरक्षा मिला है पर सुरक्षा नहीं मिला है।
अभी तक आपको यानी जमीनी हकीकत यह है कि आपको कागजी तौर पर मिल गया लेकिन हकीकत में नहीं मिला।
हाँ, मिल गया, जमीन पे नहीं दिख रहा है, कागज पे दिख रहा है, जमीन पे नहीं दिख रहा है।
क्या मांग करना चाहेंगे सरकार से जो देख रहे हैं?
मैं सरकार से यही मांग कर चलने चाह रहे हैं कि जो मेरा भाई को हत्या किया है निर्मम तरीके से, उनको फांसी की सजा होना चाहिए।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। आप ये देख सकते हैं अभी हम आज़ाद भारत में मौजूद हैं। ये आज़ाद भारत की तस्वीर है कि एक दलित व्यक्ति को इतना दबाव बना करके इनके छोटे भाई को निर्मम तरीके से हत्या कर दी जाती है और इनको जान से मारने की धमकियां भी दी जाती है। तमाम तरह का टॉर्चर इनके परिवार को किया जाता है और इनको ज़मीनी तौर पर, कागजी तौर पर तो इनको सुरक्षा मिल चुकी है, लेकिन ज़मीनी हकीकत ये है कि अभी तक इनको कोई सुरक्षा नहीं मिल रही है। और ये bhagalpur से Patna चल करके आए हैं तो कहीं ना कहीं इनको सरकार से उम्मीदें हैं। ये भीम आर्मी और ये तमाम जितने भी अंबेडकर सेना के पार्टियां हैं, अम्बेडकरवादी पार्टियां हैं, उन सभी से इनका निवेदन है कि आप लोग जल्द से जल्द इनको न्याय देने का काम करें और आप लोग इनकी लड़ाई को लड़ें। जितनी भी दलित पार्टियां हैं वो इनकी लड़ाई को लड़ें, क्योंकि इस तरह की घटनाएं इस भारत देश में तमाम राज्यों से दिन पर दिन होते चली आ रही है। अभी कुछ दिन पहले की घटना है कि एक छोटे से बच्चे को मटके का पानी पी देने से मार दिया जाता है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़, ये सरकार ये नाकाम हो रही है अपने सिस्टम को संभाल पाने में। तो मैं निवेदन करूंगा कि इस तरह से अगर कहीं भी अत्याचार हो रहा है तो उसका विरोध होना चाहिए और आप सभी तमाम सरकार, bihar सरकार, केंद्र सरकार से मैं निवेदन करूंगा कि इस तरह की दलित पर अत्याचार जो दिन पर दिन बढ़ती चली जा रही है उसको कंट्रोल करने का काम किया जाए और इन परिवार को न्याय मिलने का न्याय देने का काम किया जाए। कहीं ना कहीं ये लोग Patna में आए हुए हैं, देश की bihar की राजधानी में, तो किसी न किसी न्याय की उम्मीद से आए हुए हैं और तमाम नेताओं से, तमाम राजनीतिक संगठनों से अब तक मिल चुके। तो बस मैं ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, मैं यही कहूँगा कि आप सभी जनप्रतिनिधियों से नम्र निवेदन करूँगा कि इनकी बातों को सुना जाए, इनको न्याय दिया जाए। मेरा कवरेज कैसा लगा प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में देना मत भूलिएगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करके वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। मैं मिलता हूं एक और ऐसी खबर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।